Hello everyone, I am Kshari Shinde, working in KPW English School सरफवती नकलना सिख. I am your drawing teacher. So student, today's our topic name is boat activity. तो इस activity में आपको boat का drawing करना है. तो boat में आप क्या-क्या add कर सकते हैं? जैसे कि ocean waves, sky, clouds, birds. इस अबजेक्स का आपको इस activity में drawing करना है. तो चलोफे students इस activity को हम start करते हैं. तो सबसे पहले हम draw करेंगे ocean waves. इस activity के रिए आपको page horizontal line में पकरना है. फिर हम ocean पे draw करेंगे boat. boat पी लिए हमें curve lines draw करनी है. यह बेधना हैं जलोफे इस पहले हैं. यह वे जले हमारी boat. फिर हम प्रोकर रिंगे, clouds. Bाँप्णा. और फिर हम ड्रॉप करेंगे एक सर्ण ऐसा भी रॉंट आपको अपकी प्लेइन बुक में करना है तो छोड़ो फिर सुरान इस एक्टिविटी को हाँ आप कलर करते हैं इस एक्टिविटी के लिए आपको लगने वाली है पेंसील, कलर पेंड और कलर्ज तो सबसे पहले यही ड्रॉइंग आपको पेंसील से करना है जैसे मैंने बॉर्ड पर करके दिखाया था फिर बाद में आपको कलर पेंसे इसे बॉर्डर करना है और फिर मैंने जैसे दिखाया है वैसे ही आपको कलरी करना है तो इसके लिए मैंने लिया है स्काय एंड ओशन के लिए ब्लू एंड डार्क ब्लू कलर्स तो मैं देने वाली हूँ यहाँ पे यहाँ पे मैंने डार्क ब्लू कलर दिया है यहाँ पे लाइट ब्लू तो यहाँ पे भी हम लाइट ब्लू कलर देंगे यह हो गई हमारी ओशन वेव्ज फिर बाद में हम बोट के लिए देंगे पिंक कलर आप आपके मन से भी कलर यह हो गया हमारा पिंक कलर फिर हम देंगे यहाँ पे रेड कलर बोट के लिए आप आपके मन से डिजाइन भी कर सकते हैं और आपके मन से कलर भी फील कर सकते है फिर यहाँ पे भी हम देंगे पिंक कलर यह हो गया पिंक कलर फिर डिजाइन के लिए हम देंगे रेड कलर आप बोट के लिए अपके मन से भी कलर कर सकते हैं ओफिस काई के लिए हम देंगे ब्ल्यू कलर यह हो गया हमारा स्काई फिर हमें क्लाउड्स को देने हैं डार्क ब्ल्यू कलर यह हो गया हमारे क्लाउड्स और फिर हम सन को देंगे यलो कलर यह हो गई हमारे एक्टिविटी कम्प्लीट तो इस एक्टिविटी में आपको सीनरी बोट को ड्रॉ करना है बोट के साथ ओशन वेज, क्लाउड, सन भी आपको ड्रॉ करना है और फिर बार में आपको ब्यूटिफूल कलर्स के साथ उससे कलर करना है I hope कि आप सब यह एक्टिविटी एंजॉर करेंगे So best of love Thank you